Starting with the name of Allah Almighty, who is the most gracious and the most merciful. Assalamu alaikum. I am Ahmad Ali. हम पढ़ रहे हैं class twelfth physics chapter number one electrostatics. तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे the superposition principle. तो हम पढ़ चुके हैं अबाउट the Coulomb's law के हम कूलम्स लॉ को किस के किस लिए यूज करते हैं। तो कूलम्स लॉ हमें बताती है कि it is the force of attraction और repulsion between two point charges, यानी it means that Coulomb's law हमें uh, दो पॉइंट चार्जेस के दरमियान में जो इंटरेक्शन होगी, it means force of attraction और फोर्स ऑफ रिपल्शन होगी, तो वो हम कूलम्स लॉ से फाइंड आउट कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि अगर हमारे पास point charges n point charges हो, यानी more than two point charges हो, तो उस केस में हम कूलम्स लॉ को किस तरह अप्लाई करेंगे। तो superposition principle को सबसे पहले एज यूजुअल इसको डिफाइन करते हैं। तो इसको हम इसलिए यूज करते हैं, it is used for Coulomb's law for more than two point charges. तो ये प्रिंसिपल की इस प्रिंसिपल की स्टेटमेंट कुछ इस तरह है। This principle states that the force exerted on a single point charge, that is the electrostatic force due to n point charges, is equal to the vector sum of all the forces exerted on it. इसका क्या मतलब है? फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे पास एक पॉइंट चार्ज है, एक पॉइंट चार्ज है Q one, positive point charge है लेट से, और यहाँ पे एक दूसरा चार्ज हम मेरे पास है that is Q two, ये भी एक पॉइंट चार्ज है। यहाँ पे एक तीसरा चार्ज है लेट से ये है Q three, यहाँ पे एक चौथा चार्ज है that is again इसी नेचर का है Q four, और up to so on let say n charges available हैं यहाँ, up to Q n, up to Q n charges यहाँ पे हमारे पास मौजूद हैं। तो इस केस में this is now, ये हमारे पास एक कलेक्शन है चार्जेस की, यानी अगर आपसे कोई कहे कि लेट से जिस रूम में हम है ये रूम पॉइंट चार्जेस से भर जाए, तो क्या उस केस में हम कूलम्स लॉ को अप्लाई कर सकते हैं? तो जाहिर सी बात है क्यों नहीं कर सकते। तो रिमेंबर, ये स्टेटमेंट हमें ये कह रहा है कि हर अगर हम लेट से इस पॉइंट चार्ज Q one पे फोर्स, जाहिर सी बात है ये भी इस पॉइंट चार्ज पे फोर्स एक्सर्ट करेगा, चार्ज Q three भी इस पॉइंट चार्ज पे फोर्स एक्सर्ट करेगा, Q four भी एक्सर्ट करेगा, और अप टू जितने चार्जेस हमारे पास अवेलेबल हैं वो सारे इस पॉइंट चार्ज पे फोर्स एक्सर्ट करेंगे। तो जो ये पॉइंट चार्ज इस पे फोर्स एक्सर्ट करेगा, तो हमें पता है कि ये पॉजिटिव चार्ज है, अगर ये इस पे फोर्स एक्सर्ट करेगा तो इसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह होगी, और ये फोर्स होगा F one two, F one two। इसका क्या मतलब है? This is the force exerted on one due to this charge. और ये इस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं, इस डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन को हम कह सकते हैं, इस डायरेक्शन को हम कह सकते हैं this is R two one. जब हम वन से टू की तरफ जाते हैं तो हम लिखते हैं are to one, यानी वन टू, तो इसको लिख सकते हैं are to one.
This is R two one unit vector, sorry this is R two one position vector, यानी हम इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो इसको हम कह सकते हैं are to one. इसी तरह ये क्यू थ्री जो पॉइंट चार्ज होगा ये भी इस पे एक फोर्स एक्सर्ट करेगा जो कि इस डायरेक्शन में होगा, बोथ are positive charges. तो ये जो फोर्स एक्सर्ट करेगा वो कुछ इस डायरेक्शन में हमारे पास होगा और it is because of Q three charge, तो ये होगा हमारे पास एफ वन थ्री, यानी force exerted on one due to third charge. और ये जो होगा इसको मैं कह सकता हूं आर थ्री वन, इसको मैं कह सकता हूं आर थ्री वन। इसी तरह ये, ये जो क्यू फोर चार्ज हमारे पास होगा ये इस पे फोर्स एक्सर्ट करेगा और ये इस डायरेक्शन में होगा। The line of action, जिस लाइन ऑफ एक्शन पे ये पड़े हैं इस पे फोर्स एक्सर्ट होगा, ये होगा हमारे पास F one four, this will be F one four, यानी force exerted on Q one due to this charge. इसी तरह अब ये जो जितने भी चार्जेस होंगे तो क्यू एन चार्ज होगा तो उसका जो फोर्स होगा, इन सारे चार्जेस का इंडिविजुअल हमने फोर्स फाइंड आउट करना है। सिंपल बात है, हमारे पास एक पॉइंट चार्ज है और इस पॉइंट चार्ज पे हमने हमारे पास इसके इर्द गिर्द और कलेक्शन ऑफ चार्जेस अवेलेबल हैं। तो हम क्या करेंगे, इस एक पॉइंट चार्ज का इस पे सबसे पहले फोर्स इंडिविजुअल फाइंड आउट करेंगे, इनका कोई इफेक्ट इस पे नहीं लेंगे। फिर इस तरह सेकंड चार्ज का इस पे इफेक्ट फाइंड आउट करेंगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, रिपल्शन होगा, वो फाइंड आउट करेंगे कूलम्ब्स लॉ को अप्लाई करके। इसी तरह फिर इन दो पॉइंट चार्जेस, फिर इन दो पॉइंट चार्जेस, इन दो point charges, up to so n point charges पर इसको अप्लाई करेंगे। फिर ये कह रहा है कि the force exerted on a single point charge due to n point charges is equal to the vector sum of all the forces present between these two charges. तो ये फोर्स, ये फोर्स, ये फोर्स, ये फोर्स, इनको हमने वेक्टोरियली वेक्टोरियली इनको एड अप करना है। तो हम एक न्यूमेरिकल इंशाल्लाह ट्राई करेंगे, उसमें जब हम अगर हमारे पास रेक्टेंगल हो, equilateral rectangle sorry equilateral triangle हो हमारे पास और उसके कॉर्नर्स पे हमारे पास चार्जेस हो, तो उसमें हम कूलम्ब्स लॉ किस तरह अप्लाई करेंगे, तो उसमें सुपर superposition principle को यूज करेंगे, लेकिन फिर उसमें हमारे पास वेक्टर्स आ जाते हैं, तो वेक्टर्स रिजोल्यूशन भी इंपॉर्टेंट है। इसी तरह तो फिर उसको वहां डिस्कस करेंगे। लेकिन सिंपली जो फोर्स होगा हमारे पास, फोर्स ऑन this charge, यानी टोटल फोर्स जो होगा, total force on this charge, वो इक्वल होगा F one one three F one three plus F, इसको हम sorry this is this is F one two, this is F one two force, now this force is F one three. जितने भी चार्जेस होंगे बस इनको इंडिविजुअली ऐड करना है, इन दोनों के दरमियान जो फोर्स होगा that will be F one four plus up to, हमारे पास एफ एन चार्जेस हैं तो लिख सकते हैं एफ एन, तो हम लिख सकते हैं F one N, F one N होगा। फिर इसको हम मजीद इस तरह लिख सकते हैं कि एफ टोटल हमारे पास इक्वल होगा, एफ वन को हम लिख सकते हैं, हमें पता है कि सब में कॉमन होगा के क्यू के हम कूलम्स लॉ को रिमेंबर कूलम्स लॉ को हम इस तरह लिखते हैं, F is equal to K Q one Q two divide by R square. This is the mathematical form of Coulomb's law. तो इसको हम जानते हैं, this is the Coulomb's law. तो यहाँ पे किस तरह अप्लाई करेंगे, एक चार्ज हमारे पास है क्यू टू, यहाँ है क्यू वन, यहाँ पे चार्ज है क्यू थ्री, यहाँ पे चार्ज है Q one, Q four, Q one, Q N, Q one, जितने भी चार्जेस अवेलेबल होंगे क्यू फाइव, क्यू सिक्स, इसी तरह। तो हमें पता है कि K तो सब में कॉमन है, that is one by four pi epsilon naught, this is one by four pi epsilon naught in case of free space और वैक्यूम। तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरह, इन दोनों के दरमियान फोर्स होगा, इसको लिख सकते हैं Q one Q two divide by R square. और रिमेंबर ये आर स्क्वायर को अगर आप यूनिट, चूंकि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इस आर को फिर मैं इस तरह लिख सकता हूं, it is because it is R two one, तो लिख सकता हूं R two one whole square, और इसकी जो डायरेक्शन होगी तो आपको पता है इसकी डायरेक्शन इस डायरेक्शन में, तो यहाँ इसका यूनिट वेक्टर लगा सकते हैं R two one unit vector. फिर इस तरह लिख सकते हैं इन दोनों के दरमियान जो फोर्स होगा वो होगा, होगा हमारे पास Q one Q three R three one, this is R three one distance, इनका इनवर्स स्क्वायर लॉ होगा। और इसी तरह यूनिट वेक्टर इस डायरेक्शन में है तो इसको लिख सकते हैं इस डायरेक्शन का unit vector that is R three one unit vector. फिर इस तरह हमारे पास जितने भी चार्जेस होंगे क्यू वन और क्यू एन जो चार्ज होगा उनके दरमियान फोर्स डिवाइड बाय are, जो हमारे पास डिस्टेंस होगा वो हमारे पास इक्वल होगा R N one R N one whole square R N one whole square and R N one unit vector. तो जब इन सारे फोर्सेस को हम ऐड करेंगे, इन सारे फोर्सेस को हम ऐड करेंगे तो ये हमारे पास इक्वल होगा दिस इस के, और के हमें पता है K is equal to one by four pi epsilon naught. तो घबराने की जरूरत नहीं है, आपने सिर्फ सिर्फ इस पॉइंट चार्ज पे इंडिविजुअल इसका फोर्स, इसका फोर्स, इसका फोर्स फाइंड आउट करना है। रिमेंबर रिमेंबर ये फोर्स फाइंड आउट करना इतना इजी नहीं होता हमारे पास। रिमेंबर अगर ये कोई रेक्टेंगल ट्रायंगल होगा, अब हम न्यूमेरिकल्स तो यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, फिर किसी और दिन डिस्कस करेंगे, लेकिन सिर्फ superposition principle को समझते हैं। ये क्यू वन होगा और ये क्यू टू होगा, तो देखें अगर let's say this is positive, this is positive, इसका फोर्स इस पे इस तरह लगेगा। यहाँ पे अगर कोई चार्ज होगा let's say वो भी पॉजिटिव है, इसका फोर्स इस पे इस तरह लगेगा। अब देखें इन दोनों को ऐड करने के लिए इनका रिजल्टेंट क्या होगा, जाहिर सी बात है इनका रिजल्टेंट हम किस तरह फाइंड आउट करेंगे। अगर मैं इसको यहाँ उठा के यहाँ पे रखूं तो इनका रिजल्टेंट को या इस तरह बनेगा। फिर इस रिजल्टेंट फोर्स के जो कंपोनेंट्स बनेंगे उनको रिजॉल्व करेंगे F one x cos theta, F one sine theta. तो अगर आपको वेक्टर्स की समझ नहीं आ रही तो हम क्लास इलेवन फिजिक्स में वेक्टर्स को काफी डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं, वेक्टर रिजोल्यूशंस, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट से किस तरह ऐड करते हैं किस तरह, लेकिन समहाउ इसको हम डिस, डिस्कस करेंगे एक छोटा सा न्यूमेरिकल जरूर कूलम्ब्स लॉ पे हम करेंगे। तो this is the superposition principle that we add all the forces on a single point charge due to n charges. So this is an easy way to represent superposition principle. तो अगर आपसे कोई पूछे can can we apply Coulomb's law for more than two point charges? Yes, we can apply Coulomb's law for more than two point charges. तो ये है superposition principle. इसके बाद हम पढ़ेंगे applications of electrostatics. हम electrostatics पढ़ रहे हैं, हमें पता है electrostatics किसे कहते हैं, फिजिक्स की वो ब्रांच जिसमें हम चार्जेस को स्टेशनरी स्टेट पे कंसिडर करते हैं। अब स्टेशनरी स्टेट्स का स्टेशनरी स्टेट का मतलब ये है कि हम अगर हम चार्ज को स्टेशनरी स्टेट पे कंसिडर करते हैं तो इसके कुछ एप्लीकेशंस भी होने चाहिए। अगर एप्लीकेशंस नहीं है तो फिर इसको हम स्टडी क्यों करते हैं? तो एप्लीकेशंस के लिए हम कूलम्ब्स लॉ के कुछ इसके यूज जहां पे होते हैं electrostatics के, इसका यूज it means इसके एप्लीकेशंस। तो एप्लीकेशंस को फिजिक्स में समझना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना एप्लीकेशंस को समझना है। और यही चीज होती है जहां से आइडिया बॉर्न होता है, यानी हमारे जहन में जो आइडियाज आएंगे वो एप्लीकेशंस हैं। अगर हम electrostatics पढ़ रहे हैं, हमारे जहन में कुछ ऐसी कोई इन्वेंट्री, कोई ऐसी चीज नहीं आ रही कि हम उसको डिस्कवर कर सकें। तो एप्लीकेशंस को समझना, हम हम स्टूडेंट्स इस तरह करते हैं, एग्जाम की टेंशन की वजह से हम पढ़ लेते हैं और एप्लीकेशंस छोड़ देते हैं कि these are not important. सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यही एप्लीकेशंस होते हैं कि हमें इसकी समझ नहीं आ रही तो हम डेली लाइफ में हम फॉर एग्जांपल हम इसमें पढ़ते हैं xerography पढ़ते हैं, xerography और photocopier machine, laser printers, कितने यूज इसमें सारे electrostatics के फिनोमेना यूज होते हैं। तो इसके बाद पढ़ते हैं electrostatics, और इसको छोड़ना नहीं है, आपने जरूर इसको समझना है। तो एप्लीकेशंस ऑफ electrostatics में सबसे पहले जो हमारे पास है that is the xerography. तो नॉर्मली हम इसको बहुत ज्यादा देख चुके हैं, that is the photocopier machine. तो I think students इसको जितना जानते हैं और कोई इतना नहीं जानता होगा। Photocopier मशीन तो हम देख चुके हैं, ये एक बहुत ही बड़ा मशीन होता है जो हम मार्केट में देख चुके हैं। जब हम प्रिंट निकालते हैं किसी चीज का तो उनको देते हैं, उसका हमें एक फोटो स्टेट मिल जाता है। तो that is the photocopier machine and it works on the phenomena, it works on the principles of electrostatics. यानी चार्ज अगर रेस्ट पे हो तो इसको हम किस तरह यूज में ला सकते हैं। तो सबसे पहले xerography का मतलब है, जीरो का मतलब है ड्राई, और ग्राफी आप जानते होंगे, ग्राफी का मतलब है राइटिंग, यानी इसमें हम ड्राई राइटिंग करते हैं। यानी जो इंक यूज होगा, जो कि पेपर होगा, जाहिर सी बात है उस पर इंक हम डिपॉजिट करेंगे तो इंक जब उस पर चिपक जाएगा तो वो ड्राई होगा, हम लिक्विड इंक की बात नहीं करेंगे। तो इसका जो बेसिक प्रिंसिपल होगा वो कुछ इस तरह होता है कि इसमें हमारे पास एक ड्रम होता है, एक ड्रम जो कि एल्यूमिनियम से बना होता है, और हम जानते हैं aluminium is a good conductor, it is a good conductor. और हम जानते हैं कंडक्टर में हमारे पास बहुत ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। अब क्या होता है, ये एल्यूमिनियम ड्रम जो होता है ये it is the heart of photocopier machine. Remember it is the heart of the photocopier machine. ये इस तरह एक बड़ा ड्रम होता है और ये रोटेट होता है कंटिन्यूअसली, ये रोटेट होता है। अब इसके ऊपर हमने एक लेयर कोट की होती है जिसको हम कहते हैं सिलीनियम। सिलीनियम हमारे पास, सिलीनियम Selenium is a photo conductor. इसका क्या मतलब है? सिलीनियम एक ऐसी एक, एक ऐसा मटेरियल है जिसको हम कहते हैं फोटो कंडक्टर। यानी इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको डार्क में रखेंगे, यानी कोई लाइट नहीं होगा, तो ये it works as an insulator, तो ये इंसुलेटर होगा हमारे पास। डार्क में ये एक इंसुलेटर की तरह काम करेगा। अगर जैसे इस पे लाइट फॉल होगी then it conducts electricity, it conducts, फिर ये कंडक्शन करेगा। अगर लाइट में नहीं होगा तो ये इंसुलेटर होगा, जैसे ही इस पे लाइट फॉल होगी तो ये कंडक्शन करेगा। तो ये है सिलीनियम। यहाँ पे इसका कुछ पर्पज है, इसलिए इसको हम यूज कर रहे हैं। तो इस ड्रम के ऊपर हम इसका एक कोटिंग करते हैं जिसको हम कहते हैं सिलीनियम लेयर। अब ये जाहिर सी बात है, ये होगा हमारे पास न्यूट्रल सॉरी इंसुलेटर होगा जब इस पे लाइट फॉल नहीं होगी। तो इस पे हम सबसे स्टार्ट में हम क्या करते हैं, इसके थ्रू एक इसके साथ एक और चीज कनेक्ट होती है, इस पे हम पॉजिटिव चार्जेस स्प्रिंकल करते हैं। इस पे पॉजिटिव चार्जेस इस पे पैदा करते हैं, पॉजिटिव, यानी इसको हम सबसे पहले इस सिलीनियम लेयर को पॉजिटिवली चार्ज करते हैं। इस सिलीनियम लेयर पे पॉजिटिव चार्जेस इस तरह स्प्रिंकल करते हैं, तो आप इसको कह सकते हैं स्प्रिंकल पॉजिटिव चार्जेस। तो हम इसका बेसिक प्रिंसिपल सीख रहे हैं। तो जैसे इस पे पॉजिटिव, सबसे पहले ये सिलीनियम ये ड्रम है हमारे पास, इसके ऊपर एक लेयर है जिसको हम कहते हैं selenium layer, that is a photo conductor. यानी जैसे इस पे लाइट फॉल होगी it it acts as a conductor, और अगर लाइट फॉल नहीं होगी तो ये होगा हमारे पास इंसुलेटर। अब क्या होता है, हमारे पास जिस पेपर पे हमारे पास टेक्स्ट मौजूद है जिसका हम प्रिंट लेना चाहते हैं, फोटो कॉपीज का उसकी लेना लेना चाहते हैं, तो हम क्या करते हैं, हमारे पास यहाँ एक पेपर होगा, जाहिर सी बात है, और आपने वो लाइट सा देखा होगा जो कि लाइट इसके नीचे से इस तरह गुजर जाता है। अब क्या होता है, ये जो लाइट होता है, इस लाइट से जो रेज निकल निकलती हैं तो ये यहाँ पे आएगी। रिमेंबर, हमारे पास इस पेज पे दो रीजन्स हैं, इस पेज पे दो रीजन्स होंगे। लेट से एक ऐसे, लेट से इस पे कुछ टेक्स्ट लिखा होगा, एक ये होते हैं dark regions, dark places, dark regions, और ये जो व्हाइट जगह होगी इसको हम कहते हैं व्हाइट प्लेसेस, व्हाइट प्लेसेस। अब रिमेंबर, जो डार्क रीजन्स होंगे ये लाइट जिस पे फॉल होगी तो ये लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, इसको हम बाद में स्टेटमेंट्स में लिख लेंगे। और जो व्हाइट एरियाज होंगी तो हम कहते हैं white white colour is a good reflector, तो ये लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा, और जो डार्क यानी जहां पे टेक्स्ट होगा, जहां पे लिखा होगा कुछ, तो वो लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, not reflect करेगा। और जो व्हाइट स्पेसेस होंगी वो लाइट को जैसे ही लाइट लाइट उस पर पड़ेगी वो रिफ्लेक्ट करेगा। तो जैसे ही लाइट यहाँ यहाँ पे एक लैंप मौजूद होगा, ये लाइट इस लैंप इस लैंप से जाके यहाँ पे आएगी, तो जैसे ही इस इस पे जो डार्क प्लेसेस होंगे वो उस लाइट को एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब करेंगे, और जो व्हाइट प्लेसेस होंगी वो इसको रिफ्लेक्ट करेंगे, उस लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा। जैसे ही लाइट रिफ्लेक्ट होगा तो यहाँ पे हमने कुछ लेंसेज का सेटअप लगाया होता है, और ये लाइट रेज जो होती है इसको हम इस सेलेनियम पे फोकस करते हैं।
इस सेलेनियम पे फोकस करते हैं। अब क्या होता है कि ये जो सेलेनियम जैसे ही इस पे लाइट पड़ेगा तो ये क्या ये क्या हो जाएगा, फोटो कंडक्टर है ये। जैसे ही इस पे लाइट पड़ेगा तो ये कंडक्शन करेगा। कंडक्शन क्या होगी, जिस रीजन्स पे जहां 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 पे लाइट पड़ेगा वो रीजन्स जहां पे पॉजिटिव चार्जेस होंगी, तो इस एल्यूमिनियम में हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स जहां पे पॉजिटिव चार्जेस जहां पे लाइट पड़ेगा वहां पे जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। कैसे होगा, इसको थोड़ा सा सिंपल बनाते हैं। अगर ये पे लेट से ये सेलेनियम है और इसके ऊपर हमारे पास पॉजिटिव चार्जेस स्प्रिंकल्ड हैं, पॉजिटिव चार्जेस, तो लेट से जहां जहां पे लाइट पड़ेगा, जहां जहां पे लाइट पड़ेगा तो वो इस एल्यूमिनियम से फ्री इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे और उस पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज कर लेंगे। तो जितने जहां पे लाइट पड़ेगा वही जगह पे जो जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतने ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स उस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज कर लेंगे। अब रिमेंबर, ये जो हमारे पास टेक्स्ट होता है, इस पेज पे जो टेक्स्ट होगा तो जितने न्यूट्रलाइज हो जाएंगे और जितने रह जाएंगे, जितने पॉजिटिव चार्जेस, यानी जहां पे लाइट पड़ेगा सिर्फ वो पॉजिटिव चार्जेस न्यूट्रलाइज होंगे और कुछ पॉजिटिव चार्जेस रह जाएंगे। एंड रिमेंबर, जो भी पॉजिटिव चार्जेस रहेंगे तो जो टेक्स्ट होगा उसका जो स्टाइल होगा वो लेट से हमारा जो यहाँ पे टेक्स्ट है that is capital A, तो उसका स्टाइल कुछ इस तरह होगा। जो चार्जेस होंगे वो इस तरह प्लस ए के शक्ल में हमारे पास नजर आएंगे, प्लस ए के। तो देखें ये पॉजिटिव चार्जेस इसके अलावा जितने व्हाइट प्लेसेस थे वो तो इस फिनोमेना से हमने एल्यूमिनियम के जरिए इसको, इसके फ्री इलेक्ट्रॉन्स ने इस पॉजिटिव चार्जेस को एब्जॉर्ब कर लिया और जो रह गए वो इन the form of उस टेक्स्ट रह गए, in the form of text. ये देख सकते हैं this is a और इस पे हमारे पास पॉजिटिव चार्जेस आ जाएंगे। अब इसके बाद किस्सा खत्म नहीं होता, जैसे ही ये रोटेट होता है ड्रम, तो जैसे ये रोटेट होगा इस इसको हम कहते हैं इंक टोनर। ये जो इंक टोनर होता है इसको हम ने, ये नेगेटिवली चार्ज होता है, नेगेटिवली चार्ज्ड। तो रिमेंबर कि जिस तरह ये रोटेट होगा तो ये पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज जहां जहां पे आएंगे, बाकी सारे तो न्यूट्रलाइज हो चुके हैं हो चुके होंगे हमारे पास, जो रह जाएंगे तो इसके पॉजिटिव चार्जेस इस टोनर के करीब जिस तरह ये आएगा ये ड्रम, तो इसका जो negative charge positive charges electrostatic phenomena है, अट्रैक्शन होगी। तो जैसे ही हमारे पास अट्रैक्शन होगी तो ये इंक टोनर यहां से ट्रांसफर हो जाएगा और जहां पे प्लस चार्जेस है यहां पे ट्रांसफर हो जाएगा हमारे पास। अब यहाँ पे किस्सा खत्म नहीं होता, अब ये रोटेट हो रहा है, तो जैसे ये रोटेट होगा तो यहाँ पे हम एक व्हाइट ब्लैंक पेपर डालते हैं। तो आपने देखा होगा कि जब हम फोटो फोटोकॉपियर मशीन डालते हैं तो एक तो हम जिसका फोटो फोटोकॉपी निकालते हैं वो तो उसके लाइट के ऊपर रखते हैं और नीचे से हम वो पेजेस डालते हैं। तो वो पेज क्या होता है, वो पेज अब यहाँ से जैसे ये रोटेट होगा तो ये इसका जो पॉजिटिव नेगेटिव इंक इंक जो है जो इस ड्रम पे ट्रांसफर हो चुका है वो इस पेज पे ट्रांसफर हो जाएगा।
ए हमारे पास यहाँ आ जाएगा। अब चूंकि ये क्या होगा, जैसे इस पे ट्रांसफर हो जाएगा तो टेक्स्ट तो हमारे पास आ चुका है, इसको फिर हम पास करते हैं। एक दो रोलर्स होते हैं हमारे पास, इस तरह हीटेड रोलर्स कहते हैं, इस तरह दो रोल, रोलर्स होते हैं हमारे पास, दो रोलर्स, दो रोलर्स इस तरह, और ये हीटेड, यहाँ पे हम हीट फेनोमेना यूज करते हैं और पेज इनके दरमियान से पास होता है, तो ये रोल होते हैं हमारे पास। तो जैसे ही पेज इन दो रोलर्स के बीच में पास होगा तो इस पे जो इंक होगा टोनर का वो मेल्ट हो जाएगा। तो यहां होगी इसकी मेल्टिंग, इसकी मेल्टिंग होगी, तो टोनर जो होगा उसका जो जब वो ड्राई इंक है तो वो यहाँ पे मेल्ट हो जाएगा और अच्छे तरह से अच्छी तरह से उस पेज पे डिपॉजिट हो जाएगा और हमें यहाँ पे आउटपुट में हमारा टेक्स्ट उस पेज पे मिल जाएगा। तो ये है xerography कि हम xerography Photocopier मशीन में electrostatics का यूज करते हैं। electrostatics को वहां पे हम देख सकते हैं कि किस तरह इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, इलेक्ट्रोस्टैटिक फिनोमेना से ये सब कुछ होता है। किसी दो मटेरियल्स को हम लेते हैं, फिर ड्रम को इसके ऊपर लेयर लेते हैं, that is selenium, that is the photo conductor. तो डार्क प्लेसेस जो होते हैं वो लाइट को एब्जॉर्ब करेगी, व्हाइट प्लेसेस रिफ्लेक्ट करेगी। फिर इसके यूज से हमने देखा कि फिर इससे सबसे पहले हम इस सेलेनियम के ऊपर पॉजिटिव चार्जेस डालते हैं, उसका एक फंक्शन है, लाइट जब फॉल होगा तो जितने पॉजिटिव चार्जेस पे लाइट फॉल होगा तो एल्यूमिनियम में फ्री इलेक्ट्रॉन्स है हमारे पास, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, तो इसके फ्री इलेक्ट्रॉन्स इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करेंगे और जितने पॉजिटिव रह जाएंगे तो वो एक्चुअली हमारा टेक्स्ट होगा। और वो टेक्स्ट जिस तरह ड्रम रोटेट करेगा, यहाँ पे टोनर होगा that is negatively charge, ink transfer हो जाएगा ड्रम पे, तो टेक्स्ट के बाद यहाँ पे हम पेज डालेंगे, उस पेज पे ये ट्रांसफर होगा, फिर हीटेड रोलर से इसको पास करेंगे, हमारा हमें अपना पेज उस टेक्स्ट के साथ मिल जाएगा। तो this is the photocopier machine. इसके बाद है हमारे पास लेजर प्रिंटर। तो लेजर प्रिंटर को भी, वो भी इसी तरह फिनोमिना है, लेकिन उसको भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। इसके बाद हमारे पास जो सेकंड एप्लीकेशन है that is the laser printer. तो ये बहुत ही एक एडवांस प्रिंटर है हमारे पास। इसमें क्या होता है, इसमें हम सिर्फ कंप्यूटर का यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास कंप्यूटर में एक फिगर है या एक पिक्चर है, उसका मैं प्रिंट निकालना चाहता हूँ। तो लेजर प्रिंटर क्या होता है, ये प्रिंटर का अंदर एक सिस्टम है और ये जो इसमें एक लेजर होता है, लेजर डायोड, जिसको हम इस तरह भी नॉर्मली रिप्रेजेंट करते हैं, this is a laser diode. और लेजर डायोड जो होता है वो कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होता है। कंप्यूटर से जो इलेक्ट्रॉनिक्स, जो हमारा इमेज होता है, it is converted into electronic signals, और ये signals in the form of electronic signal जब लेजर की तरफ आते हैं तो ये लाइट इस तरह इससे लाइट रेज में कन्वर्ट हो जाता है, वो जो हमारा इमेज होता है। और रिमेंबर यहाँ पे यहाँ पे भी हमारे पास एक ड्रम होता है जिसको हम कहते हैं फोटो रिसेप्टर ड्रम, और इसको भी हम ऑलरेडी एक चार्ज देते हैं, तो इसके साथ एक चीज एक और ड्रम मौजूद होता है, उसके जरिए इसको चार्ज करते हैं पॉजिटिवली चार्ज। तो इस ड्रम को सबसे पहले हम पॉजिटिवली चार्ज करते हैं जिसको हम कहते हैं फोटो रिसेप्टर ड्रम। अब क्या होता है कि जो बेसिक प्रिंसिपल है इसका, लेजर जो है, लेजर लेजर लाइट जैसे ही इस फोटो ये फोटो ड्रम रोटेट हो रहा है और जैसे ही लेजर लाइट इस पे पड़ेगी तो जिन जिन रीजन्स पे लेजर लाइट पड़ेगी, जिन जिन रीजन्स पे जिन जिन रीजन्स पे लेजर लाइट पड़ेगी तो वो एरियाज एरियाज हमारे पास न्यूट्रलाइज हो जाएंगी, वो एरियाज हमारे पास न्यूट्रलाइज हो जाएंगी। और जो रीजन्स हमारे और जो चार्जेस पॉजिटिवली रह जाएंगे तो इस इंक टोनर से जो इमेज होगा वो इस पे ट्रांसफर होगा, यानी इस यहां से जो इंक होगा वो ये पॉजिटिव चार्जेस ले लेंगे और यहां से हम एक पेज डालेंगे फिर, और ये पेज जैसे ही हम डालेंगे तो इस पेज पे हमारा जो टेक्स्ट होगा, टेक्स्ट वो यहाँ पे हमें मिल जाएगा। जो हमारा टेक्स्ट होगा वो हमें इस पेज पे यहाँ मिल जाएगा और यहाँ पे एज ए आउटपुट हमें ये पेज मिलेगा। क्या होता है कि लेजर लाइट हम इस फोटो रिसेप्टर ड्रम जो होता है, फोटो रिसेप्टर ड्रम, इस पे हम पॉजिटिव चार्जेस इसको ऑलरेडी पॉजिटिवली चार्ज करते हैं। फिर जब लेजर लाइट इस पे पड़ेगा तो जिन रीजन्स पे हमारे पास पॉजिटिव चार्जेस हैं वो रीजन्स न्यूट्रलाइज हो जाएंगी। लेजर लाइट का काम ये है कि ये एक्चुअली उसके अकॉर्डिंग चलेगा जो जैसा इमेज हमने इसको दिया है, तो ऐसा इमेज उसके अकॉर्डिंग ये लेजर लाइट इस ड्रम पे पड़ेगा और जिन जिन रीजन्स पे पड़ेगा तो ये तो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज है तो वो रीजन्स हमारे पास न्यूट्रलाइज हो जाएंगी। और जो पॉजिटिव चार्ज रह जाएगा तो वो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे टोनर मौजूद है, तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज जो रह जाएगा, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज इस टोनर से ये उस इंक को इस पे ले, ले जाएगा, इस टोनर से इंक को अट्रैक्ट करेगा, ये इंक इस पे चला जाएगा और फिर यहां से हम पेज डालेंगे तो जो इंक इन पॉजिटिव चार्जेस चार्जेस पे आ चुका होगा वो इस पेज पे ट्रांसफर हो जाएगा और हमें अपना इमेज मिल जाएगा। That is the laser printer, जिसमें लेजर का हम यूज करते हैं। तो वही फिनोमिना है, इसमें भी हम ड्रम को पहले से चार्ज करते हैं। इसके बाद है जो हमारे पास लास्ट एप्लीकेशन है वो है हमारे पास इंकजेट इंकजेट प्रिंटर। इसके अलावा भी बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं, लेकिन जो बुक में मेंशन है उसको ही उसको हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, that is the inkjet printer. तो इसके बाद पढ़ते हैं इंकजेट प्रिंटर। इसके बाद हमारे पास जो थर्ड एग्जांपल है that is the inkjet printer. तो इंकजेट प्रिंटर में हमारे पास क्या होता है, it, it, इसमें हम जो टोनर यूज करते हैं जिसको हम इंक कहते हैं वो हमारे पास लिक्विड फॉर्म में होता है। तो क्या होता है, यहाँ पे हमारे पास इंक सप्लाई होती है, इंक सप्लाई एक डब्बा होता है उसमें हमारे पास इंक मौजूद होता है। यहाँ पे पंप होता है, पंप का काम ये होता है कि इससे यानी एक मोटर लगा होता है छोटा सा, और वो इस पंप सप्लाई से इंक को उठाता है, यहाँ से इसको सक करता है और इस इस एक और रीजन है हमारे पास, यहाँ पे एक बॉक्स बना है, यहाँ पे ले जाता है जिसको हम कहते हैं। और इस बॉक्स का जो होता है काम ये होता है कि यहाँ से इसको हम बहुत ही छोटा सा नैरो सा होल इसमें करते हैं जिसको हम कहते हैं नोजल, जिसको हम कहते हैं नोजल। तो नोजल का काम ये होता है कि यहाँ से जो इंक, यानी अगर इसको हम इस तरह बड़ा बनाएंगे तो यहाँ से बहुत ज्यादा इंक जाया भी होगा और इसकी यहाँ से जब पास होगा इसकी इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन भी सही नहीं होगी और पेज पे जो जो हमारा इमेज आएगा वो भी ठीक नहीं होगा। तो इसको सही एक्यूरेट वे में बनाने के लिए इसका हम एक छोटा सा होल बनाते हैं नोजल, जिससे ड्रॉपलेट्स की इंक ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, छोटे बारीक से ड्रॉपलेट्स ड्रॉपलेट्स हमारे पास निकलते हैं। अब क्या होता है, वर्किंग फंक्शन इसका क्या है, ये कंप्यूटर के साथ ये हमारे पास दो इलेक्ट्रोड्स हैं, जो कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करेंगे। एक पॉजिटिव हो जाएगा, एक नेगेटिव हो जाएगा, तो इनके दरमियान एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा। ये दो डिफ्लेक्शन प्लेट्स हैं, ये भी चार्ज प्लेट्स हैं। डिफ्लेक्शन प्लेट्स का मतलब ये है कि इनसे अगर कोई चार्ज पार्टिकल पास होगा तो या तो वो ऊपर डिफ्लेक्ट होंगे या नीचे डिफ्लेक्ट होंगे। इसको हम कहते हैं गटर, इसको हम कहते हैं गटर, यानी जिस तरह नॉर्मल जुबान में हम इसको नाली कहते हैं। और बिल्कुल फ्रंट पे यहाँ पे हम एक पेज रखते हैं जिस पे हमें टेक्स्ट चाहिए। तो क्या होता है कि जब हम पेज पे, लेट से एक पेज पे हमें ये टेक्स्ट होना लिखना चाहिए, पाक पी ए के, ये टेक्स्ट हमें चाहिए इस पेज पे। तो जैसे ही हम पेज रखेंगे, कंप्यूटर को हम सिग्नल देंगे कि इस पेज को प्रिंट करो। तो क्या होगा, यहां से इंक जाएगा, यहाँ पे टोनर में या सॉरी पंप से ट्रांसफर होके नोजल में आएगा। जैसे ही इंक यहां से ट्रांसफर होगा तो अब ये डिपेंड करेगा कि ये यहां पे जाएगा कि यहां पे जाएगा। तो ये कौन डिसाइड करेगा? It will decide by it it will be decided by the computer. तो चार्जिंग कंट्रोल का ये मतलब ये ये है कि ये इलेक्ट्रॉन्स या तो ऑन स्टेट में होंगे, ऑन स्टेट का मतलब है कि इनके दरमियान में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, ऑफ स्टेट इनका ये होगा कि इनके दरमियान में इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा। तो जब हमें कंप्यूटर जब हमें चाहिए हो कि यहाँ पे वर्ड पाक आ जाए और यहाँ पे इस रीजन पे कोई टेक्स्ट नहीं ना, ना हो हमारे पास इस रीजन पे, वाइड एरिया पे, तो क्या होता है, ये कंप्यूटर यहाँ पे इसको सिग्नल देता है, ये चार्जिंग कंट्रोल ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा हमारे पास इन दो प्लेट्स के दरमियान। तो जैसे ही यहाँ से ड्रॉपलेट्स पंप स्टार्ट होगा, ड्रॉपलेट्स निकलेंगे, तो ड्रॉपलेट्स जैसे इससे पास होंगे तो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन की वजह से इन पे एक चार्ज आ जाएगा। तो जैसे ही ये चार्ज हो जाएंगे, तो जैसे ही यहाँ पे इसको चार्ज मिल जाएगा इन ड्रॉपलेट्स को, और जैसे ही ये डिफ्लेक्शन प्लेट से पास होंगे तो यहाँ पे डिफ्लेक्ट हो जाएंगे और गटर में आ जाएंगे। यानी जब हमें पेज पे जिस रीजन पे टेक्स्ट नहीं रिक्वायर्ड, तो उस केस में कंप्यूटर इस चार्जिंग कंट्रोल को ऑन करेगा, यहाँ पे इंक जो होगा वो चार्ज हो जाएगा, यहाँ पे डिफ्लेक्ट होगा, गटर में जाएगा, तो पेज पे टेक्स्ट नहीं आएगा। जब हमें पेज पे टेक्स्ट चाहिए होगा तो फिर कंप्यूटर का क्या करेगा, जब पेज पे टेक्स्ट रिक्वायर्ड होगा तो कंप्यूटर इस चार्जिंग कंट्रोल को ऑफ करेगा। जैसे ये ऑफ होगा तो यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड रिमूव हो जाएगा। अब पंप से जैसे ही ड्रॉपलेट्स निकलेंगे यहां पे ये चार्ज नहीं होंगे, तो जहां इस पे चार्ज नहीं होगा तो यहां से डिफ्लेक्ट भी नहीं होंगे। तो जब डिफ्लेक्ट नहीं होंगे तो स्ट्रेट जाएंगे उस पेज पे, जो टेक्स्ट जो रीजन्स होंगे जो रीजन्स होंगे वहां पे पड़ेगा और हमें उस पेज पे टेक्स्ट मिल जाएगा। तो रिमेंबर, इसमें बस मुश्किल चीज मुश्किल चीज नहीं बल्कि कंप्यूटर होता है, ये इस चार्जिंग कंट्रोल को सिग्नल देता है ऑन ऑफ। तो जब ऑफ ऑन होगा तो फिर टेक जो ड्रॉपलेट्स होंगे वो गटर में जाएंगे और पेज पे टेक्स्ट नहीं होगा। और जब ये ऑफ हो जाएगा तो यहाँ पे ये जो ड्रॉपलेट्स होंगे इस इन पे कोई चार्ज नहीं आएगा, डिफ्लेक्ट भी नहीं होंगे और स्ट्रेट जाएंगे उस पेपर पे और वो वहां पे उस पे हिट होंगे और वो इंक वहां पे डिपॉजिट डिपॉजिट हो जाएगा और हमें अपना टेक्स्ट उस पेज पे मिल जाएगा। तो ये है इंकजेट प्रिंटर, जिसमें हम इसमें भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फिनोमेना यूज हो रहा है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड से इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन हो रही है।
So these these are the applications of uh, electrostatics in our daily uh, daily life. These are the daily life examples. So I think this is enough for today, and thank you so very much for watching my lectures. Stay blessed all.